वैद्य के एम. शर्मा जी नाड़ी विशेषज्ञ हैं और नाड़ी से देखकर आपके रोगों का पता लगाते हैं। आज हम कुछ नई बातें उनसे जानेंगे। वैद्य जी नमस्कार। आज हम अगर बात करें जड़ से, जड़ से आज हम शुरुआत करते हैं अपने प्रोग्राम की। जड़ की बात करें तो बेसिक बात यह है कि आजकल इतने सारे रोग हो रहे हैं। आए दिन हम देखते हैं हमारे परिवारजनों में या दोस्तों में, दोस्तों के परिवार में ऐसे ऐसे रोग आ रहे हैं जिनके बारे में हमारी पुश्तों ने कभी सुना ही नहीं, यहाँ तक कि हमारे माता पिता ने भी कभी नहीं सुना। हेपेटाइटिस बी जैसी बीमारी आज से 20 साल पहले तक थी ही नहीं, अब जाके ये नई नई बीमारियाँ आ रही हैं। तो इसकी जड़ क्या है, क्या इसकी वजह है कि नए नए रोग देखने को मिल रहे हैं?
एक तो खान पान, एक पहले लोग पीतल के बर्तनों में बनाते थे खाना, कांसी के बर्तनों में बना, उन धातु का गुण आता था अंदर। आजकल स्टील और एल्यूमिनियम है, चाहे वो प्रेशर कुकर है चाहे कुछ है। तो प्रेशर कुकर ये एल्यूमिनियम का बनता है और स्टील जिसके आजकल बर्तन सभी यूज़ कर रहे हैं, उसमें क्या है, कुछ ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो रोग रोगाणु बढ़ाते हैं, जैसे कैंसर की उत्पत्ति होती है, तब से ही ज़्यादा हुई है। आजकल बासी खाने का चलन बहुत बढ़ गया है। हर घर में दो तीन टाइम का आटा गूंद के रख दिया जाता है फ्रिज में, सब्जियाँ बना के रख दी जाती हैं। अब ताज़े खाने के गुण अलग हैं। आप फ्रिज में भले ही रखिए, खाना ठंडा तो रहेगा लेकिन बैक्टीरिया तो पैदा होंगे ही, तो वो नुकसान करेंगे। इसी तरह से ये जो आजकल दूध चल रहे हैं पैकेट वाले, ये दूध दूध पता नहीं क्या चीज़ है ये, जब से दूध चले हैं तब से रोग बढ़े हैं। और शुगर का इतना ज़्यादा प्रचलन हो गया है, इतने ज़्यादा हो गया है कि मैं ही देखता हूँ कि दो चार दो चार नए मरीज़ डेली शुगर के आते हैं, जबकि शुगर पहले ख़ानदानी हुआ करती थी। और शुगर का कोई स्थायी इलाज भी नहीं है, शुगर जड़ से कभी ख़त्म नहीं होती, उसकी रोकथाम हो सकती है। आप बाज़ार को तो नहीं बदल सकते, लेकिन अपने को तो बदल सकते हैं। तो रोगों का कारण यही जड़ में है। अगर टाइम से शुरू होते ही रोग को आप तुरंत किसी अच्छे वैद्य के पास जो शुद्ध आयुर्वेदिक इलाज करते हो उनके पास जाएं तो ये रोग साल छः महीने के इलाज से जड़ से ख़त्म हो जाते हैं।
असाध्य रोगों की अगर बात करें तो आज हम बात करना चाहेंगे, अपने दर्शकों को बताना चाहेंगे, गठिया बाई के पेशेंट्स आजकल बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। औरतों को खास करके गठिया बाई की बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, घुटनों में दर्द, पैरों में दर्द की बहुत ज़्यादा शिकायत होती है। तो इस पर आप अपना हमारे दर्शकों को क्या बताना चाहेंगे कि क्या ऐसी चीज़ें हैं जो ना करें और क्या ऐसी चीज़ें हैं जिनका ध्यान रखा जाए?
देखिए, मैंने अभी आपसे बताया था कि ये प्रसूत से जुड़ा हुआ रोग है और जनरली ये बच्चा होने के बाद या कोई सफाई वफाई कराई हो उसके बाद ये शुरू होता है। तो इसमें कुछ को तो यूरिक एसिड जमने की वजह से भी होता है। घुटनों में, हड्डियों में यूरिक एसिड ज़्यादा बन जाता है, वो जमता है हड्डियों के ऊपर, फिर वो उसकी चलने फिरने में दिक्कत होनी शुरू हो जाती है। गठिया शुरू में नहीं होता, शुरू में दर्द शुरू होते हैं। गठिया जब एक दो साल दर्द रहेंगे, उसके बाद हाथों की उंगलियों में गांठें बढ़नी शुरू हो जाती हैं। जब ये गांठें शुरू होती हैं तभी समझ जाना चाहिए कि अब गठिया शुरू हुआ। फिर धीरे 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 उंगलियां मोटी होनी शुरू हो जाती हैं। फिर पाँव की उंगलियों में, पाँव के तलवों में दर्द होना शुरू होता है और घुटने जाम होने शुरू हो जाते हैं, कट-कट की आवाज़ें आनी शुरू हो जाती हैं। ये सब गठिया के लक्षण हैं। इससे बचने के लिए घरेलू उपाय के साथ साथ एक तो कढ़ी, दही, चना, फूल गोभी, बैंगन, अरबी ऐसी बादी बढ़ाने वाली चीज़ों का परित्याग कर देना चाहिए। खट्टी चीज़ें, अचार, चाट, पकौड़ी, इनका बिल्कुल परित्याग कर दें। चावल कम से कम खाएं, बादी वाली चीज़ें ना खाएं। गरम ठंडी पट्टी की सिकाई है, उसका एक तरीका होता है, पहले गरम पट्टी, फिर ठंडी पट्टी, फिर गरम पट्टी, फिर ठंडी पट्टी। उससे क्या है, ये नसें जो अकड़ जाती हैं इनमें ढीलापन आता है। फिर विभिन्न प्रकार के तेल हैं जिनकी मालिश की जाती है, सिकाई की जाती है। उससे क्या होता है, जोड़ों में जमा हुआ यूरिक एसिड घटना शुरू हो जाता है और नसों की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ जाती है, तो दर्द कम होना शुरू हो जाता है। जो लोग हमेशा नेगेटिव सोचते हैं, ये कैसे होगा, वो तो फलाने को हुआ था, वो तो मर गए, ये नेगेटिव थिंकिंग क्या करती है, हमारे जो पॉजिटिव सेल्स हैं उनको नेगेटिव कर देती है। और जब सेल्स नेगेटिव हो जाएंगे तो रोग बढ़ना शुरू हो जाएगा। जब आप अच्छा सोचेंगे कि मैं ठीक हो रहा हूँ तो पॉजिटिव सेल्स बनेंगे और आपका जो रिकवरी है तेज़ी से होनी शुरू हो जाएगी, दवाई लगनी शुरू हो जाएगी। और ये इसमें कुछ लोग कहते हैं, देखिए मेरे पास पहाड़ से लोग आते हैं कि किसी ने कुछ कर दिया, तंत्र मंत्र कर दिया, तागे तबीज, देखिए इन बातों में कुछ नहीं है। रोग तो रोग है और वो दवा से ही ठीक होगा, उसमें तंत्र मंत्र या जादू टोने कोई काम नहीं करते। इसलिए अपनी सेवा खुद करनी है, अपने आप को ऐसा बनाना है कि किसी पे डिपेंड ना हो, और वो होगा दवा, अच्छी दवा, परहेज और विश्वास।
तो ये थे वैद्य के एम शर्मा जी, जिनसे आज हमने बात करी असाध्य रोग यानी गठिया बाई के बारे में, जिनके काफ़ी सारे पेशेंट्स इनके पास आते हैं और यहाँ से सफल इलाज करके जाते हैं। थोड़ी सी सावधानी बरतने पर आप बिल्कुल जो रोग हैं उन्हें बिल्कुल अवॉइड कर सकते हैं, अपनी ज़िंदगी में आप रोगों को टाटा बाय बाय कर सकते हैं। और अगर आपको रोग हो भी गया है तो बिल्कुल घबराएं नहीं, वैद्य के एम शर्मा जी के यहाँ आएँ और हर रोग का इलाज सफलतापूर्वक करवाएं। तो ये थी कुछ बातें आज वैद्य के एम शर्मा जी से। अगले एपिसोड में हम आपको बताएंगे कुछ और इस असाध्य रोगों के बारे में। तब तक के लिए देखते रहिए Devbhoomi News.